नमस्कार मेरे विद्यारती मित्रों, सवया और कवीत ये दोनों ही चंद हैं, जो की क्लास 10 हिंदी छितीज में चेप्टर नमबर 3 में संकलित हैं, आज हम इस चेप्टर के सभी मेत्वपूर्ण MCQ करने वाले हैं, जो की आपकी परिशा की दृष्टी से बहुती मेत्वपूर्ण हैं, आसा है ये पाठ आपने अच्छे से समझ लिया होगा, और सभी MCQ के जवाब देने को आप रेडी हैं, चलिए शुरू करते हैं, एक एक प आप सही जवाब दे रहे हैं, या फिर आपकी तयारी कैसी है, पहला परशन है किष्ण की छाती पर किसकी माला सुसोवित हो रही है, तो किष्ण की छाती पर किसकी माला, पहला उप्षन सोने की माला, दूसरा हीरे का हार, तीसरा फूलो की वन माला, और घय का उप्षन है, इन में से कोई नहीं, तो आपने उत्तर सोच लिया होगा, इसका सही उत्तर है बच्चों, फूलों की वनमाला, परसन नमबर दो, किसकी आखे चंचलता और सरारत से भरी है, कृष्ण की, राधा की, मीरा की, शीशू की, तो पहला उत्तर सही है, ओप्सन कै, कृष्ण की, कैव तो कामदेव जैसी रितु कौनशी है, कवी कौनशी रितु को कामदेव से बराबरी करते है, बसंत रितु, इसका उत्तर है, घय ओप्सन, यानि की, फूर्थ ओप्सन, बसंत रितु परशन नमबर च्यार, कृष्ण कैसा वस्तर धरन की हुए है, काला, सफेद, लाल, पीला, इसमें भी चोथा उप्सन सही है, पीला पांचवा परशन किर्षन का मुख किस के समान कांती से परिपून है तो किस के समान है सूर्य के समान, चंदर्मा के समान, तारों के समान, फूल के समान तो जो किर्षन का मुख है वह चंदर्मा के समान यानि है option सही है सेकिन पर्शन नमर 6 किष्ण के चर्णों में क्या सुसोवित है पुस्प मतलब फूल नुपूर मतलब पायल खड़ाओ खड़ाओ जो लकड़ी की चपल होती है पहने की वो इन में से कोई नहीं तो बच्चो इसका सही उत्तर है नुपूर किष्ण के चर्णों में नुपूर बसते हैं मतलब पायल पैने हुई है उन्होंने पर्शन नमर 7 किष्ण के सरीर का रंग कैसा है साउला गोरा काला गेमवा तो सही उत्तर है साउला ओप्सन नमर 1 कया ओग किष्ण को किसकी भाती सजा दजा दिखाया गया है तो किष्ण किसकी भाती लग रहे है नायक के जैसे देव के जैसे दुल्ले के जैसे इनमें से कोई नी तो सही उत्तर है बच्चो किष्ण ने दुल्ले के जैसे लग रहे हैं अगला पश्ण है कवीर ने चांदनी रात की सुन्दरता को किन रूपों में देखा उत्तर है आकास में स्टिक सिलाओं से बने मंदिर के रूप में दही से चलकते समुदर के रूप में दूद की जाग से बने फर्स के रूप में तो तीनों उप्शन सही है इसका मतलब उप्शन फॉर्थ इसका सही रहेगा उप्यूक सभी किसकी जगमगाहट राधा की सिख्यों की तरह लग रही है बल्ब की सूर्य की सोंद्रिय की तारों की तो सही उत्तर आएगा घय उप्शन चोथा तारों की तरह परसन नमबर ग्यार है चांदनी रात में कौन दरपंड सा परतित होता है तो उप्शन है आखास तारे चांद जल सही उत्तर है बच्चो आखास कभी ने चांदनी की कल्पना किसके रूप में की है सुधा मंदिर की तरह देव मंदिर सोंद्रिय महल इनमें से कोई नहीं उप्शन कै इसका सही उत्तर है सुधा मंदिर परसन नमबर 13 किष्ण कमर में क्या पैने हुए है कमरधनी डोरी माला इनमें से कोई नहीं तो बच्चो किष्ण कमर में कमरधनी पैने हुए है देव कैसे कभी है चायवादी है दरबारी है आसावादी है इनमें से कोई नहीं सही उत्तर है दरबारी कभी है मतलब दर्बार में रहते थे और दर्बार में रहकर राजा माराजाओं के दर्बार में थे और उनकी परसंसा में लिखते थे या पगवान के लिए लिखते थे दन्यवाद मेरी विद्यार्थी मित्रो यहां पर सब भी परस्णों के उत्तर दी हुए हैं अगर आपको अच्छी से नहीं समझ में आए तो यहां उत्तर आप देख सकते हैं और अपने नौटबुक में लिख सकते हैं एक एक परस्ण का सही ओप्शन चुनकर अपने और बने रहेगा सब भी वीडियो को देखते रहेगा